आपने वालाए हाँ एंट विडियो की टाइटल से आपको पता चले गए होगा की आज पीरी लिगाए घाले की वीडियो सेंट पहुतów ये वीडियो की तोपिक पेहे होने वाले है एक इसामे रिख ये नहींगले की लिए पेर ँपके लिगेला खेला होवागां फो हाँ इसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिये रखी है आप पहां से क्लिक करके उसे देख सकते हैं और साथ ही इस वीडियो को एंड तक देखे क्योंकि वीडियो के एंड में एक गीव भी होने वाला है लेकिन उससे पहले मैं अगली वीडियो के बार में थोड़ा से बतादू उस वीडियो में बताया था कि मैंने पहले ये मास्क अमेजोन से लिया था और फिर मुझे फेक डिलिवर हुआ था और फिर मैंने इसकी डिलर से बात की थी और फिर बात में मैंने इसे दूसरी वेब साइट से मगाया था जो डिरेक्ली युएस से इंडिया में शिप करते हैं लेकिन इस वीडियो में मैं आपको ये बताओंगी कि इंडिया में ये वाला ओरिजिनल मास्क आफ कहां से पूर्चेस कर सकते हैं तो इप ये है अरुच लगा दिया है और साथ ही उन्होंने मुझे एक सैंपल बेज़ा है ट्राइ करने के लिए ये विडियो स्पॉन्सर नहीं है तो मैं ये अपके साथ शेयर करना जाती हूँ और इस वीडियो में मैं इस मास को कमपेर करूंगी इस मास्के साथ जो की मेरे पास परे स और आपको बताओंगी क्या ये वाला मास्क भी औरिजनल है या नहीं लेकिन उससे पहले इसकी पेकेजिंग में जो थोड़े से चेंजिस हुए है वह मैं आपको बता देना चाहती हूँ ये वाला मास्क मेरे पास पहले से है और ये वाला मास्क जो की सैंपल प्रोडक्ट है आप देख सकते हैं कि दोनों की बोटल अलमुस सिमिलर ही है दोनों बोटल ट्रांस्रूसेंट भी है और यहां का आगी का जो लेबल है वह भी दोनों में से हमी है लेकिन जब हम इसे पीछे टरं करते है तो यह पे जो लिखा हुआ है उसमें थोड़े से चेंजिस हुए है और जब हम इसे ओपन करते है तो जो पहले वाला पेकेजिंग था उसमें उपर कोई सील नहीं था लेकिन जो नया पेकेजिंग है उसमें उपर एक सील लग गया है हमारे प्रोड़क्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए जो कि बहुत अची बात है लेकिन पेकेजिंग हमारी यह उतनी मेटर नहीं करती जितना की प्रोड़क्त मेटर करता है तो अब मैं इन दोनों के प्रोड़क्त को दिखाऊंगी कि क्या प्रोड़क्त भी वही ओरिजिनल है या नहीं आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने दोनों बोटेल्स को रखा हुआ है यह वाली जो कि मेरे पास पहले से है और यह वाली सेमबल प्रोड़क्त अब सबसे पहले इन दोनों के देख लेती है आप देख सकते कि दूनों का कलर ग्रीन है अगर आपने मेरी अगली वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगा कि जो फेक प्रोड़क मुझे गिलिवर हुआ था उसका कलर केसा था और अगर आपको इन दोनों ग्रीन में थोड़ा सा डिफरंस दिखरा है तो वो कोई टेंशन की बात नहीं है क्योंकि जो प्रोड़क 100% और्गनिक होते है उसमें थोड़े से कलर चेंज होना बहुत ही नॉर्मल बात है यूज करने के लिए इसे मिक्स करना होता है एपल सैडर विनेगर के साथ और जब भंगोसे मिक्स करते है तो थोड़े से बबल क्रीएट करता है तो सबसे पहले में ये वाला मास्ट चुकि मेरे पास पहले से है उसमें से थोड़ा प्रोड़क्त लेके उसमें एपल सैडर विनेगर एड़ करूंगी अब देख सकते हैं कि ये कि सब बबल क्रीएट करता है अब यही सेम प्रोसीजर में ये सेंपल प्रोड़क्त के साथ करूंगी उसमें भी में एपल सैडर विनेगर एड़ करके देखूंगी कि क्या ये भी बबल क्रीएट करता है या नहीं अब देख सकते हैं कि यह वाला भी बिल्कुल उसी तरह बुगल क्रेट करता है इसका मतलब है कि दोनों प्रोड़क्त सेम हैं और जो मुझे सेंपल प्रोड़क्त भीजा गया है वह बिल्कुल ओरिजिनल है अब मेरे फेस के हाफ साइड पे यह वाला मास्क अपलाई करूंग कि अभी गे लिए हैं अब दस मिट के बाद मैंने इसे वोश कर लिया है अब देख सकते हैं अब मेरे फेस के दोनों तरफ तो रिसी रेडनेस हो गई है अब रेडनेस क्यों होती है वह सारी डीटेल्स मैं अपने अगली वीडियो में बता दी है तो यह मैं दूबर रिपिट नहीं करूंगी नीचे मैंने अल्रेडी लिंक दे रखी है आप वहां से उसे देख सकते है अब मै अब बता है तो यह अच्छा टाइम है इसे परचेस करने का और इसके अलावा यह नाएका पे भी ले सकते हैं लेकिन वह वाला मैं नहीं किया है तो उसके बारे में कुछ नहीं बताऊंगी वीववे के लिए आप मेंसे किसी एक मीनर को मैं यह वाला मास्क गिफ्ट आप वहां से देखके इसमें पार्टिपेट कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो आपको पता है क्या करना है वीडियो को लाइक करें नीचे कमेंट करें और अपने फ्रेंज के ताथ शेयर करें और अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं क झाल